बड़ी खबर nirbhaya Case से जुड़ी हुई, जिसमें दोषी pawan gupta की याचिका खारिज कर दी गई है। Nirbhaya Case में एक और बड़ी खबर, एक और बड़ा अपडेट इस वक्त का। दोषी pawan gupta की तरफ से जो एक क्यूरेटिव पिटीशन फाइल की गई थी उसे खारिज कर दिया गया है। तो ये एक बड़ी खबर, अहम खबर है nirbhaya Case से जुड़ी हुई, चूंकि अब वो तमाम रास्ते जो थोड़े बहुत बचे हुए हैं वो भी बंद होते हुए दिखाई दे रहे हैं इन तमाम दोषियों के, चूंकि pawan gupta की याचिका को खारिज कर दिया गया। सीधा रुख करेंगे, महेश गुप्ता हमारे साथ जुड़ गए। महेश, पूरी खबर बताएं।
देखिए, इसमें जो चार दोषी हैं, चार दोषी में जो तीन दोषी हैं उन तीनों दोषियों की क्यूरेटिव भी खारिज हो चुकी है और दया याचिका राष्ट्रपति के पास जो होती है वो भी खारिज हो चुकी है। अब एक पवन रह गया था, पवन की क्यूरेटिव पिटीशन supreme court में आज खारिज हो गई है, लेकिन इसके पास अभी राष्ट्रपति के पास दया याचिका लगाने का विकल्प है, तो अब ये दया याचिका राष्ट्रपति के पास लगाएगा। दूसरा इशू ये है इसके अंदर कि आज patiala house court के अंदर जो है ये जो दूसरा अक्षय जिसकी पहले दया याचिका खारिज कर चुका है राष्ट्रपति, उसने नए सिरे से अपनी एक और दो दोबारा से दया याचिका लगा दी है, जिसमें ये कहा था कि मेरे को जो उसके अंदर जो कागजात थे पहली वाली याचिका में वो पर्याप्त दस्तावेज नहीं थे। और साथ ही जो पवन जिसकी यहाँ पे क्यूरेटिव लगी है उसकी भी patiala house court में पिटीशन लगी थी, क्योंकि मेरे supreme court में लंबित है क्यूरेटिव पिटीशन, इसलिए जो है डेथ वारंट जो कल 3 तारीख का निकला हुआ है फांसी पर लटकाने को, उसे स्टे किया जाए। लेकिन पवन के पे आज supreme court से फैसला आ गया क्यूरेटिव का, तो उसका तो यहाँ का क्यूरेटिव का इशू ओवर हो गया, लेकिन वो अभी मर्सी पिटीशन जो है राष्ट्रपति के यहाँ पे लगाएगा। और उसके अलावा जो अक्षय की है जिसमें दोबारा मर्सी पिटीशन लगाई है, जो कि बिल्कुल नॉनसेंस बात है, कानून का जो है एक मजाक है ये, तो उस पर देखो आज लोअर कोर्ट में सुनवाई है वो क्या कहते हैं। लेकिन ओवरऑल जो कल का जो 3 तारीख का डेथ वारंट निकला हुआ है उस पर रोक लगेगी, क्योंकि दोबारा निकलेगा इसलिए क्योंकि अभी जो उसके दया याचिका का कानूनी विकल्प है, कानूनी अधिकार है पवन का, और ये फांसी का मामला है, तो ऐसी स्थिति में उसको जो दया याचिका जब लगेगी तो उसके बाद इस वजह से जो डेथ वारंट है 3 मार्च का कल का, वो स्टे हो जाएगा और दोबारा से निकलेगा।
ठीक है, अब यहाँ पर सीधे सीधे महेश गुप्ता एक सवाल, चूंकि दर्शक यही जानना चाहते हैं, हर कोई यही जानना चाहता है जो निर्भया को इंसाफ दिलाने की बात कर रहा है, कल जो एक नया डेथ वारंट के तहत फांसी होगी इन्हें या फिर नहीं होगी? विकल्प चूंकि अभी भी आप बता रहे हैं बचे हुए।
नहीं, देखिए कल जो 3 तारीख है वो तो 101% उस पर स्टे हो जाएगा, लोअर कोर्ट ही स्टे कर देगी, क्योंकि जो इस पे दया याचिका दायर करने का विकल्प है, कानूनी अधिकार है, वो इसका भी बचा हुआ है। क्योंकि जब पिछली डेट पे जब लोअर कोर्ट ने डेथ वारंट निकाला 3 मार्च का, तब तक किसी भी एक्यूज की किसी भी कोर्ट में या फिर राष्ट्रपति के पास कोई याचिका पेंडिंग नहीं थी। लेकिन आज की डेट में अगर हम देखते हैं तो उसकी जब क्यूरेटिव पिटीशन उसकी supreme court से रिजेक्ट हुई है, तो यह शाम तक अगर ये डेथ माफी चाहूंगा, अपनी मर्सी पिटीशन अगर राष्ट्रपति यहाँ पे फाइल कर देता है, इवन अगर 5 बज जाएंगे, सारी कोर्टें बंद हो जाएंगे, तो फिर चीफ जस्टिस के घर भागेंगे वकील इनके और वहां पे कहेंगे साहब हमने राष्ट्रपति की यहाँ पे दया याचिका दायर कर दी है, काउंटर पर रिसीव करा दी है और इसलिए जो कल का डेथ वारंट है स्टे किया जाए। तो कल तो मतलब फांसी होगी, वो तो 101% नहीं होनी।
यानी कि अभी थोड़ा इंतजार अभी और करना पड़ सकता है महेश। और साथ ही मैं एक चीज और जानना चाहती हूँ आपसे, ये भी बताइएगा कि अब चूंकि ये क्यूरेटिव पिटीशन जो फाइल की गई थी ये तो खारिज हो गई है, अब कौन कौन से रास्ते बचे हैं pawan gupta के पास?
देखिए, पवन के जैसे मैंने पहले बताया कि पवन के पास अभी दया याचिका राष्ट्रपति के पास दायर करने का विकल्प है और वो दायर करेगा। उसके अलावा वो अलग बात है कि जिनका वकील है बेमतलब की बेफजूल की याचिका कोर्ट में दायर करता रहता है और कोई याचिका अगर कितनी भी बेफजूल की क्यों नहीं हो, जब वो कोर्ट को सुनकर डिसमिस करता है तभी उसमें फैसला आता है। तो जैसे अब राष्ट्रपति के यहाँ आप देखिएगा कि जो अक्षय है, अक्षय के दया याचिका खारिज हो चुकी है। अब उसने एक और लगा दी, ये कह कि जो पहले मैंने दया याचिका लगाई थी उसमें पर्याप्त दस्तावेज, पर्याप्त कागज मैंने नहीं लगाए थे। तो ये तो एक नॉनसेंस बातें हैं कि बार बार एप्लीकेशन लगाती रहती हैं, लेकिन एक बार जब जिस चीज की एक एप्लीकेशन लग जाती है तो उसको दोबारा से कंसिडर नहीं किया जाता, क्योंकि जैसे आतंकवादी था याकूब मेमन, उसके मामले में भी देखिएगा राष्ट्रपति के बाद दया याचिका लगती थी, दया याचिका खारिज हो जाती थी, फिर वो दोबारा याचिका लगा देता था। supreme court में इतनी सुनवाई हुई, supreme court ने कहा फांसी पे लटका दो, रात को फिर दोबारा से supreme court पहुंच गए थे। वो लगा था कि रात को supreme court ने फिर सुनवाई करके सवेरे आदेश दिए इसको लटका दो और वो लटक गया था। तो कहने का मतलब इनके वकील जो भी कुछ कर रहे हैं 2-4 दिन, 2-4 दिन, इससे ज्यादा का इसमें कोई खेल नहीं है और अब तो ये बिल्कुल लास्ट स्टेज पे है मामला।
लेकिन महेश, यही वो चीजें हैं ना, कानूनी पेच जो इन वकीलों को पता है और उन्हीं कानूनी पेच को फंसाकर ये पहले भी वारंट जो है वो उस पर स्टे लग गया और जो कल वारंट है उस पर भी स्टे लगने के चांसेस आप खुद बता रहे हैं।
देखिए, मैं आपको बताऊं कि अगर बेशक से इनका वकील इस तरह की एप्लीकेशन लगा रहे हैं, लेकिन आप देखिएगा कि पहले भी फांसी के मामले में कोई भी वकील इस तरह की वाहियात एप्लीकेशन नहीं लगाता है, क्योंकि उसमें वकील की अपनी क्रेडिबिलिटी भी गिरती है और जज भी मजाक उड़ाते हैं। वकीलों में चर्चा होती है, वकील जजों के बीच में चर्चा होती है कि कैसे वाहियात ये पिटीशन लेके आ जाते हैं। लेकिन जजों की मजबूरी है कि अगर आप बिल्कुल झूठी पिटीशन भी लगाएंगे किसी भी चीज में तो पिटीशन तो जज के पास आएगी आएगी, जज उसको सुनेगा, जज उसको डिसमिस करेगा। तो लेकिन ये जो भी इनके वकील खेल कर रहे हैं, ये 2 दिन 2-3 दिन 2-3 दिन का मामला है, इसमें वकील अपनी क्रेडिबिलिटी बिल्कुल खो देता है। इस तरह की वाहियात एप्लीकेशन के कोई मायने होते नहीं है।
यानी हम इस बात की उम्मीद महेश कर सकते हैं कि अभी तो ये कानूनी दावपेच का इस्तेमाल पूरी तरीके से कर रहे हैं अब, लेकिन लास्ट स्टेज कह सकते हैं कि अब एक सिर्फ आखिरी दरवाजा बचा है और पता है कि वो दरवाजा भी बंद हो जाना है।
देखिए, वो तो 200% उसकी दया याचिका भी खारिज होगी। बस कहने का मतलब ये है कि 2-4 दिन 2-4 दिन करके, क्योंकि ये जो डेथ वारंट निकलता है उसमें 14 दिन का समय दिया जाता है, तो ये क्या करते हैं जानबूझ के आखिरी के 13वें दिन या 14वें दिन ही एप्लीकेशन लगाते हैं। तो अगर अब आज ये एप्लीकेशन लगाएगा अभी दया याचिका राष्ट्रपति के पास, तो राष्ट्रपति के 3-4 दिन में खारिज हो जाएगी, फिर लोअर कोर्ट दोबारा से डेथ वारंट निकाल देगा। तो कहने का मतलब ये है कि 3-4 दिन राष्ट्रपति के पास, 14 दिन नीचे डेथ वारंट के, तो ये ओवरऑल 20 या 21 या 22 दिन ये लगा लीजिएगा। हाँ, ये अलग बात है कि अपना कोई सर फोड़ ले, अपना कोई भयंकर चोट मार लें, क्योंकि इसमें है कि किसी को भी अगर फांसी चढ़ानी है तो उसका मानसिक रूप से स्वास्थ्य और शारीरिक रूप से स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक होना चाहिए। तो इन पर दो दो पुलिस वालों की जो ड्यूटी है वो बाकायदा वहाँ पे जेल स्टाफ की लगती है, साथ में 2-2 घंटे के लिए बैठते हैं। पहले तो इनके कोठरी के बाहर बैठ रहे थे, लेकिन अब तो बिल्कुल साथ बैठते हैं ताकि अपने आप को कोई चोट ना पहुंचा सके, क्योंकि अगर कहीं किसी के कोई चोट लग जाती है और डॉक्टर उसका फांसी पर लटकाने से पहले निरीक्षण करता है, कहते हैं कि कहीं चोट लगी हुई है, कहीं खून निकला हुआ है, कहीं टाके लगे हुए हैं, कहीं हड्डी टूटी हुई है, जो कि इनके वकीलों ने इनको समझा रखा है। जैसे कि एक दोषी ने पहले क्या भी था, अपना सर फोड़ा था, दीवार के अंदर मारा था, ड्रामा किया था, तो उस पर भी जो है जेल प्रशासन चौकस है कि ऐसी हरकत ना कर सके, क्योंकि चारों के चारों ये है, उनके जो वकील हैं वो बहुत नए नए तरीके के इनको राय दे रहे हैं, तो ये ऐसी हरकत ना करें, उसके लिए जो है दो जेल स्टाफ इनके साथ बिल्कुल बैठ रहा है।
बिल्कुल, यानी अब तिकड़म भिड़ाने की कोशिश जरूर इनकी तरफ से हो रही है और शायद आगे भी ये कोशिश करेंगे, लेकिन ये तय है कि फांसी होगी। हालांकि अब भी एक नए डेथ वारंट आने की उम्मीद है, चूंकि अभी दया याचिका को लेकर जो आप कह रहे थे कि एक आखिरी ऑप्शन बचा है, उसकी भी कोशिश इनकी तरफ से की जाएगी। शुक्रिया आपका महेश, हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस बातचीत के लिए। तो दिल्ली में दंगों की तस्वीर आप देख रहे हैं, लेकिन इसी दिल्ली में आज से 7 साल 2 महीने पहले निर्भया के साथ जो कुछ हुआ, उस गुस्से की आग आप बुझने मत दीजिएगा। चूंकि निर्भया को इंसाफ दिलाने के लिए zee news ने जो मुहिम शुरू की है, उसके साथ पूरा देश खड़ा है। आप भी इससे जुड़िए, मिस्ड कॉल करिए और न्याय के इस नंबर पर 7834998998 नंबर पर मिस्ड कॉल के माध्यम से आप इस मुहिम का हिस्सा बनिए और निर्भया को न्याय दिलाने के लिए अपनी भागीदारी जताइए। और आपको ये हम आंकड़ा दिखा रहे हैं, 54,69,624 लोग इस मुहिम का हिस्सा बन चुके हैं मिस्ड कॉल के जरिए। आप भी मिस्ड कॉल करिए इस नंबर।
निर्भया को न्याय दिलाना चाहते हैं तो मोबाइल उठाइए। जब तक निर्भया के गुनहगारों को फांसी नहीं हो जाती, न्याय के नंबर 7834998998 पर आपकी घंटी रुकनी नहीं चाहिए। निर्भया मांगे न्याय, zee news की सबसे बड़ी मुहिम।
No signal, no worry. Presenting Zee News app with live TV, latest updates and expert opinion available on Google Play and App Store. Download it now.